हां जी कैसे हो सारे तो अपना जो आज का व्लोग है वो है 4vya कंपणी के बारे में जहांब मैं अभी exact काम कर रहा हूं तो अभी सुबह के पांच बजे हैं तो मैं जा रहा हूं बस लेने क्योंकि कंपणी बस ही दर स्टोप पर आती है तो अब इसको फोर भी अटर दिया है जिस कमपनी मैं काम करता हूं वो 32 लोकेट करती है लजोर्नो में और अभी मैं जार रह रहा हूं वह मलास की है तो इस कमपनी को जोगिन करने के लिए दो रास्ता है एक तो डारेक्ट और एक थुरू एजेंट फर्क कितना है कि अगर कि ब्रातिसलावा में है और अगर तू एजेंट जाओगे तो एजेंट के अंडर आपको छे मीने वहां काम करना पड़ेगा छे मीने बाद आप कंपनी डिरेक्ट पेपर ले सकते हो जो इन्होंने के लिए तो छे मीने जो है सेलरी वह आपका एजेंट रखेगा उसमें से जो सेलरी में से सब कार्ट गुट के वह आपको देगा हो तो सेलरी वह इतनी बसती नहीं है सो इसलिए एजेंट के थ्रू जाने से इतना फाइदा नहीं है और उसके अकॉमोडेशन भी कोई इतनी खास नहीं उत्ती है तो अगर आप कहके चेंज करो हो तो बड़ी है अधरवा मैंने आपको पहले भी बताया था तो कंट्रैक्ट में को ज़्यादा फर्क नहीं है और जो ओवर टाइम है वह चार गंटे भी लगा सकते हो आठ गंटे भी लगा सकते हो वह तुम्हारे उपर है तुमने कितना लगाना है वह पूछते हैं लगाने से फ़ले और वहां कंप अपना बना के लिए बात है क्योंकि मैं वहँ कमी कहते हूं otherwise मैं यहां से हमेवेशा बना के लिए जाता हूं और क mana कि कशने कई kompeny जो कहती है कि 100 euro भी डालती है तुम्हारे account में तुम्हे card देती है जिससे तुम अपनी data entry करते हो means attendance इन करते हो राउट करते हो तो यह card है जिससे आप card punch करते हो screen पर तुम आपकी attendance लगती है और वैसे ही आपकी जब बाहर आते हो तब भी attendance लगती है कि बंदेने इतने से इतने time अंदर रहा है और यही वह card है जिसमें जिससे आप container में खाना ले सकते हो वैसे तो cash में भी ले सकते हो और अगर आपका अपना ATM card उससे भी ले सकते हो पर company इसमें 100 euro भी डालती है 100 euros तो उसका अगर आप यूज करोगे तो कट जाएंगे पैसे ने यूज करोगे तो वह 100 euro आपको अकाउंट में वापिस आ जाएंगे बट यह कोई extra money नहीं 100 euros वह सिरुफ आपके लिए डालती है यह आपकी salary में से ही 100 euros होते है तो मतलब यह एक तरह से benefit नहीं है यह आपकी salary का हिस्सा है सो मैं तो इसको खर्च नही है बुरी बात है एकदम बढ़िया है जो मरजी खाओ अब ही मैं जहां जा रहा हूं मैं बस लेने जा रहा हूं सो यह एक किलोमेटर से अपड़ाउन थोड़ा सा रसता है सो यहां में बस आती है यह company की जीतनी भी बसे हैं यह सारी company ने फ्री लगवाई हुई है इससा कोई फ्री है और इस company का जो काम है इसका काम है सीट्स बनाना जो बड़िया कार्स की सीट्स होती है यह वाली जिस company में काम करता हूं यह चार company की सीट्स बनाती है फोक्स वैकन और दी पॉर्ष एंड लेंबोर्गीनी ऊरूस तो यह चार शीट्स बनाते हैं और मैं जिसमें काम करता हूं मैं पॉर्ष में काम करता हूं और जो पॉर्ष अभी फिलाल जो लाइन पे और जो बाहर सडकों पर गाड़ी चल रही है पॉर्ष का इन कूप उसक मिन तो विद्टर का मैं नहीं हूं अभी मैं सिर्फ हूँ पे ट्रेनिंग दने जाता हूं निउज सीट की लिए बाकी देखते हैं फूचर क्या होता है तो यह हमारा बस्टोप है सभी कंपणी की बस यहीं से जाती है यह देख़ो है अल्रेडी गोरे लोग खड़े हुए और यह हमारे दोस्त बैग लेके और यहां पर यह इंडोनेशिया वाले हमारे भाई बैठे हुए यह हमारे पाई यह दोसा तो अब हम जा रहें कंपणी मैं इसे चेक को जाते हैं अब देखो फो यह चल अन्हें अब काम चाल रहा है अब यह कंपणी नहीं होई है और इधर भी आने वाले टाइम ए काफि बंदू के डिमांड हो जाएगी कुछ ही टाइम में और यह भी बन रही है कंपनीज नमी बनी है हमारे सामने पहले थे जगा खाली ती जंगल था वहारे सामने बनी है प्रॉपर यह देखो यह सारे खाली है इनमें वर्कर्स की बहुत जरूरत होगी इस अब देखो यहां पर विया यह हमारी कमपनी है और यह सामने हमारी कमपनी अब चेक करो सो यह आप देखो यहां पर विया यह हमारी कमपनी है और यह सब्धी जो लोग है यह बस इधर पार्किंग में उतारती है तो तो सब हम पर पैदल पेंटियञे और जो मेरा काम है वो इस वाले जो एक एंटिय दिख रही है यह एंटि काल यह है पारаю्य hot इस काड़ सेंटर जोती है डिजिटल आपको वह भी दिखाता हूं एंट्री कैसे करते हैं और कभी अगर आप काड़ बूल जाते हैं यह एंट्री नहीं कर पाते हैं आपको अपने सीनियर को जुरू बताना है तो वह कहा के एंट्री डिलवा देते हैं टायम से लिट करोगा तो अदधा गंटा माइनस मलो आपको जोईन होने से कुछ मिनुट पहले और जोईन होने कुछ मिनुट बाद मालो कार्ड पंच करना है तो प्रोपर टाइम गिना जाएगा प्रोपर टाइम कैसे मैं कहा रहा हूँ कि मालो अगर आपकी 6 बजे जोइनिंग है तो ऐसे नहीं आप पूरे 6 बजे मार रो कार्ड या फिर 6 के बाद तो आपको 6 बजे से कुछ मिनट पहले ही मारना होगा और अगर आपकी टाइमिंग भी खतम हो रही है तो उसके भी टाइमिंग खतम होने के बाद मारना है उसे पहले नहीं तो वो प्रोपर टाइम आपका नोट के जाएगा और वो बढ़िया रहेगा तो ऐसे जाने के लिए दो रस्ते हैं एक इस तरफ है और एक इस तरफ भी है तो इस वाले सेक्शन में सारे उधर मा लोग सिगरेट पीते है तो हम तो इस तरफ से जाते हैं क्योंकि दूआ मेरे को अजीब लगता है तो यह मेरा कार्ड है यह से इन्होंने लगाया उनका नाम आया और यह मेरा नाम तो जो पंचिंग मशीन पर तो आप देख रहे थे तो वो सुलवाक में लिखा हुआ है और अगर कोई आता है यहां पर यह लाइंब सीख्या है बेसिक यह बहुत बढ़िया रहेगी मैं भी सीख रहा हूँ पर अभी काफी कुछ सीखना बगती है और अभी मैं जारूँ कपड़े चेंज करने तो यहां सीडियां पर चटके आपको दिखाता हूँ तो इस हौल में आप आ जाते हों तो जहां पर यह बंदे खड़े हैं यह रिफ्लेक्टर वाली जैकेट डालके तो यह केंटीन है हमारी और इधर यह जो सारे पोस्टर लगए यह दिखाया हूँ है कौन से कौन से कंटरी के बंदे यहां पर पहुंच चुके हैं यह देखो जैसे और यहां पर इंडिया का नहीं है बस पोस्टर हो सकता है इन फ्यूचर वह आज इधर और जो केंटीन में है वहां पर भी पहले इंडिया का नहीं था पोस्टर तो जब हमने जोइन किया था उसके बाद हमने देखा यहां पर किनोंने इंडिया का भी पोस्टर लगा दिया इंडिया का ताज महल का इन उन्हें अंदर पॉसर लगाया अभी तो वह लोक है डोर अगर ओपन होएगा आपको मैं जरूर दिखाऊंगा है सो अब ही मैं जार विए अधर सारे जो है लोकर से बंदों के देखा क्या सियां जो नारमल वर्क कास सब ट्रस सेम है और और अगर कोई सीनिर ओपीजस स्पर्खंध सूख़ प्रेम सिमीर करने मिलिए, इसलए पाल सफ दिए, तुछ सममीर करने के पाल समग यह हमारे अजन्सीा है इसे ही देखो यह और जो है हमारे senior यह इनके शूज है और shorts में भी देखो फरक है यह लाइन वली shirt है यह जो shirt है यह दूसरी है यह फरक है अगर local room में नहीं और यह रही मेरी चापी इसी के अंदर में रखा जाना रखा हुआ है यह हमारा कंपनी का खाना और यह हमारे दो बंदो का खाना है यह में टोटल कोस पड़ी 9.84 मालब 10 यूरो के आसपास और साथ में ड्रिंक है सूप है सैलेड है और राइस और सब्जी है और उसमें चिकन एडिट है और ऐसे हम यहां से खाना लेते हैं और बहुत ही बड़ी है खाना यह अगर टेली खाना होना तो वैसे महंगा पड़ता है अधर्वाइस कभी कभी के लिए ठीक रहता है तो आज को खाने लाए थे तो स्पेशल अम इसलिए खाने लाए थे कि आज मैं आपको दिखाऊं केंटीन में क्या सीन है यहां पर ऐसा यह दर खाना बनता है मतल सो आपके 600 नियर बाउट आपके पैसे लगते हैं सो ऐसे हर एक अपनी अजेंसी का अपना काम होता है अगर आप किसी अजेंसी के थ्रू आयो और अगर उनको भी बोलो तो शायद उनके भी लिंक होंगे यह कंपनी लगवने के और वो भी पेमेंट तब लगती है जब आप दूसरी कोई अजेंसी चेंज करते हो अगर आप किसी अजेंसी में आयो और उसी अजेंसी को आप बोल रहो कि हमें अगर उस अजेंसी का लिंक किसी कंपनी के साथ है या इसी कंपनी के साथ है और अगर आप उन्हें बोलते हो कि हाँ हमें इधर चेंज करना है तो तुमारी सो कभी कभी आंखों में लग जाती है सो हर को यह चश्मा डालता है वो एक और चीज है मैं तीन कमेंट के बारे में बात करूंगा सो एक बंदा पूछ रहा था कि जो हमारे 900 यूरोज है वो कट करने के बाद मिलते हैं या फिर 900 यूरोज में से कट होते हैं आपकी जदनी को सेलरी बनते है टोटल चाही 900 बनती है चाही 1000 के बनती यूष में से तह से आपका सब कुछ करता है उसमें से अपको टेक्स करेगा उसमें से आपका रूम कर करेगैं और बिश Umus और पके बगbits चीज यह उनका करें करें से स्वे meट होई जो कथ होने के बाद मिलेगी, so, जो आपको salary आएगी, वो सब cut होने के बाद ही आएगी, तो ऐसा नहीं है, कि आपको पहले salary देंगे, उसमें से cutting नहीं है, ऐसा नहीं है, और एक बंदा पोच्छा था कि फूड का क्या सीन है, फूड के बरें बताओ, तो food अगर मैं company के food की बात करूँ so हर company अपने अलग norms है मैंने पहले बताया था so food सबके सेम नहीं रहते है तो कई company आप जैसे मैंने इसका बताया कि इसका food जो है जैसे मिलता है जो मैंने बताया आपको 100 euros वाला so ऐसे है और कई company फ्री देती है कई company vouchers देती है per day कि कुछ यह रोज का ऐसे अलग लग सीन है तो सब का food सेम नहीं रहता तो यह बस food का यही सीन है तो मैं आपको बताए मैं तो घर सी लात्तों बनाके तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं आती है और यह जो medical वाली बात है कि medical इंडिया से होता है या फिर सलुवाकि हमें चाहिए होता है कि बंदा ओके है नहीं ओके है यहां पे जो आता है बंदा company ने जो अपना टेस्ट करवाना है वह उसका अपना medical होगा तो उससे मतलब इंडिया और उस दोनों medical कोई लेना देना नहीं है तो यहां का medical अलग होगा तो इस medical में आपका भी सारा test होएगा I.T.A.S हो गया आपका listening हो गया आपका blood test हो गया बस ऐसे normal test होते हैं मैं आपको पहले बताज़ कि इसमें घुबराने की कोई बात नहीं है सारे test normal रहते हैं और हर कोई पास हो जाता है, उसमें कोई इतना नहीं है कि कैसे टेस्ट होएंगे, बंदा अगर नशापता करता है, उससे वो साब धन रहे, मैं आपको बता चुका हूँ, वो चीज थोड़ी खराब हो जाती है, उसमें कोई ज्यादा मतलब खतानाक चीज नहीं है, कि ऐसा कु कि अब एक बंदा भी कमेंट कर रहा था, कि अगर हल्प करनी है, तो वीजा कंसल्ट एंसी और उन सबका अड्रेस नमबर भी बता दो, तो ब्रदर बात यह ऐसी है कि ऐसे खुले आम में किसी का नाम और नमबर नहीं बता सकता, और बलकि उनके साथ मेरा कोई ऐसा बॉंड भी नहीं है कि मैं उनकी अड्वर्टाइजमेंट करूं, तो इसलिए मैं उसका नाम खुले आम नहीं लेता हूं, सो बिकोज हर बंदी के अपने नोम्स है, हर कंपनी के, हर अजैंसी के, तो सब के अपने अपने रेट से अपनी अपनी फाइलिंग है, सो ऐसे मैं अगर ओप सकता था कि यह, से मैं यह अई आया हूं, इतना पैसा लगा है, सो ऐसे openly मैं उसको नहीं बता सकता हूं, बनी मेरी इंस्टा-ईड है, आप ने या लास्ट विडियो देखियोगी, तो उसपर मेरी इंस्टा-ईड मैंशन किध है मैंने, तो आप उसे मैसीज कर सकते हो, बात है नेक्स्ट वीडियो में तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेर करो और फॉलो करो शुबी व्लोग्स बाई